नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की पोयम का टाइटल है keeping quiet. इसको लिखा है पैब्लो नरूडा ने। दोस्तों, ये पोयम एक बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज कन्वे करती है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। इस पोयम के अंदर टोटल पाँच स्टेंजाज हैं। मैं एक एक करके आपको हर एक स्टेंजा का मीनिंग समझाते हुए आगे चलूँगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा फर्स्ट स्टेंजा है, now we will count to twelve and we will all keep still for once on the face of the earth let's not speak in any language, let's stop for one second and not move our arms so much. So दोस्तों, यहाँ पे पोएट जो है वो हम सबसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें बारह तक काउंटिंग करनी है। ये काउंटिंग हमें अपने माइंड में करनी है और कुछ देर के लिए हमें बिल्कुल शांति से बैठ जाना है, बिना कुछ बोले। हमें बिल्कुल साइलेंस क्रिएट करना है। हो सकता है कि यहाँ पे ट्वेल्व जो है पोएट ने अलग-अलग तरीके से मेंशन किया हो, शायद वो बारह घंटे हो सकते हैं या फिर एक साल के बारह महीने हो सकते हैं। ये इस पोएम के अंदर एग्जैक्टली सिग्निफाई नहीं किया गया है, बट उन्होंने हमें बोला है कि एक से बारह तक हमें काउंट करना है। दोस्तों, एक्चुअली इस स्टैंजा के अंदर पोएट हमें ये बोलना चाहता है कि हम सारे लोगों को एकदम से शांत हो जाना है। इस मोमेंट पे हमें किसी भी लैंग्वेज में बात नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों हम इस दुनिया के अलग-अलग पार्ट्स में रहते हैं, यानी अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग लैंग्वेजेस बोली जाती हैं और वो अलग-अलग लैंग्वेजेस एक तरीके का बैरियर क्रिएट करती हैं, वो हमें डिवाइड करती हैं, हमारी आइडेंटिटी अलग हो जाती है। इस वजह से हम एक नहीं रहते। और वो ये कह रहा है कि हमें अलग-अलग लैंग्वेजेस जो भी हम बोलते हैं, किसी भी पार्ट ऑफ वर्ल्ड में हम रहते हैं, हमें वो लैंग्वेज नहीं बोलनी है, ताकि हम शांत हो जाएं कुछ देर के लिए, क्योंकि शांति जो होगी यानी जो साइलेंस होगा वो एक यूनिवर्सल लैंग्वेज होगी, वो सबके लिए एक हो जाएगी। फिर आगे पोएट ये भी बोलता है कि हमें एक सेकंड के लिए स्टॉप हो जाना है और अपने आर्म्स जो है वो मूव नहीं करने हैं। आर्म्स का मतलब दोस्तों यहाँ पे वेपन से है, जो कि हम एक दूसरे देश के लोगों के ऊपर इस्तेमाल कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम अपने देश की पावर बढ़ाना चाहते हैं, हम अपनी पावर बढ़ाना चाहते हैं, जिसके लिए हम युद्ध का इस्तेमाल करते हैं, यानी वॉर वॉरफेयर जो है वो हम करते हैं। सो बेसिकली पोएट ये चाहते हैं कि हम सब आपस में भाईचारे से रहें, हम सब आपस में शांति बना के रखें, हम अपने एक दूसरे भाइयों के ऊपर हमला ना करें और शांति से बैठ के अपने अंदर जो है वो आत्मनिरीक्षण करें, विच इज़ सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करें। आइए दोस्तों अब हम अपने सेकंड स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। It would be an exotic moment, without rush, without engines, we would all be together in a sudden strangeness. Fisherman in the cold sea would not harm whales, and the man gathering salt would look at his hurt hands.
दोस्तों एक्चुअली क्या है कि ये एक बहुत ही रेयर सिचुएशन है कि हर कोई एकदम से शांति से बैठ जाए और कुछ भी ना करे। पोएट यहाँ पे बोलता है कि ये एक रेयर सिचुएशन होगी कि जब सारे इंजन्स एकदम काम करना बंद कर देंगे। वो चाहता है कि हर कोई एकदम कुछ मोमेंट के लिए बिल्कुल रुक जाए। हर कोई इंसान जो भी काम कर रहा है, कोई मशीनें चल रही हैं या कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है या कोई व्हीकल चला रहा है, वो बिल्कुल एक सिचुएशन के लिए, एक सडन मोमेंट के लिए वो उसे रोक दे। और अचानक से जब ऐसा होगा तो पूरी दुनिया में एक सडन कामनेस फील होगी। लोग एक दूसरे के पीछे और इवन मटीरियलिस्टिक थिंग को अचीव करने के लिए नहीं भागेंगे। अपने सेकंड स्टेंजा के अंदर पोएट ये बोलता है कि जब एकदम से स्टिलनेस हो जाएगी तो कोई फिशरमैन वेल्स को हार्म नहीं पहुंचाएगा। दोस्तों, यहाँ पे वेल्स का एग्जाम्पल इसीलिए लिया गया है क्योंकि हम किसी भी एनिमल को अपने बेनिफिट्स के लिए मारते हैं। हम अपनी भूख मिटाने के लिए, अपने फ़ायदे के लिए एनिमल्स का शिकार करते हैं, जिसको हमें नहीं करना है। पोएट ये हमसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि जब हम शांत हो जाएंगे तो हम ये काम नहीं कर रहे होंगे और हम सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करेंगे कि हमें पता लगेगा हमने अपनी लालच के लिए कितने ही जानवरों को मार दिया। फिर दोस्तों पोएट आगे हमें उन लोगों के बारे में बताता है जो सी कोस्ट के पास नमक बनाने का काम करते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि उनके इस काम की वजह से उनके हाथ बहुत बुरे तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं, उनके हैंड्स जो है वो हर्ट हो जाते हैं और उनमें जख्म हो जाते हैं, क्योंकि एक्सेसिव वर्क की वजह से वो नमक जो होता है वो उनकी स्किन को गला देता है। और यहाँ पे वो ये बात बोल रहा है कि इस मोमेंट पे अपने इस काम को उन्हें रोक देना है ताकि उन्हें पता चले कि उनको कितना नुकसान हुआ है। सो दोस्तों, इस स्टैंजा के अंदर पोएट हमें यही बोल रहा है कि जब स्टिलनेस हो जाएगी चारों तरफ, जब हम सब कुछ एकदम से रोक देंगे, हम अपने काम रोक देंगे, तो हमें पता चलेगा कि हमने अभी तक क्या अचीव किया है और अभी तक हमने क्या खोया है, जिससे हमारी थिंकिंग के ऊपर कुछ ना कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा और हम नए तरीके से सोचेंगे। आगे दोस्तों हमारा थर्ड स्टेंजा आता है, Those who prepare green wars, wars with gas, wars with fire, victory with no survivors, would put on clean clothes and walk about with their brothers in the shade doing nothing. What I want should not be confused with total inactivity. Life is what it is about. I want no truck with death. दोस्तों अपने इस स्टैंजा के अंदर पोएट अलग-अलग वॉर्स के बारे में बात कर रहा है। सबसे पहले पोएट ग्रीन वॉर्स के बारे में बात करता है, यानी जिस तरीके से हम एनवायरनमेंट को डैमेज करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं पेड़ों को काट के, या फिर जो गैसेस के साथ हम वॉर कर रहे हैं, यानी एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज़ और फैक्ट्री से निकलने वाली जो गैसेज हैं एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रही हैं। फिर थर्ड वॉर वो ये बताता है कि जो हम एक दूसरे को मार के करते हैं, यानी कि जो हम युद्ध लड़ते हैं जिसमें हम वेपन्स का यूज़ करते हैं और एक दूसरे अपने भाइयों को मारते हैं, तो वो कह रहा है कि ऐसी विक्ट्रीज़ में कोई भी सर्वाइवर बचता नहीं है। जो पावरफुल लोग होते हैं वो एक दूसरे को मार के जीत तो जाते हैं, लेकिन इस तरीके से वो भी खाली हाथ ही रह गए, क्योंकि अब कोई बचा ही नहीं। ऐसी विक्ट्री के अंदर जब कोई बचेगा ही नहीं तो वो विक्ट्री किस काम की। पोएट कहता है कि ये सब हमें नहीं करना है। वो ये भी रिक्वेस्ट करता है कि हमें वॉर्स में भी इन्वॉल्व नहीं होना है। वॉर्स में आप ये सोचो कि आपको विक्ट्री मिल जाएगी, किसी एक की विक्ट्री अगर उसके अंदर लोग ही ज़िंदा ना बचे, आप उन इनोसेंट लोगों को मार रहे हो जिनका कोई दोष नहीं है, जो कि आपके खुद के ही भाई हैं, भले ही वो बॉर्डर के उस पार रहते हैं, भले ही वो दूसरी लैंग्वेज बोलते हैं, या फिर भले ही वो दूसरे कल्चर को फॉलो करते हैं। फिर वो बोलता है कि जो वॉर्स हैं और जो एनवायरमेंटल डैमेज है उसकी वजह से अर्थ के ऊपर कोई लाइफ एग्जिस्ट नहीं करेगी। और वो बोलता है कि लोगों को एक नई अप्रोच को अडॉप्ट करना पड़ेगा, हमें मैनकाइंड की तरफ कदम बढ़ाना पड़ेगा, हमें लाइफ की तरफ कदम बढ़ाना पड़ेगा, हमें वो सारी चीज़ें छोड़नी पड़ेगी जिससे हम एक दूसरे को ख़त्म कर रहे हैं। फिर वो कहता है हमें अपने एनिमीज़ को अपने ब्रदर्स की तरह ट्रीट करना पड़ेगा, हमें पीस और हारमोनी को प्रमोट करना पड़ेगा। आइए दोस्तों, अब हम अपने फोर्थ स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। If we were not so single minded about keeping our lives moving and for once could perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death. दोस्तों, अपने इस स्टैंजा के अंदर यानी फोर्थ स्टैंजा के अंदर पोएट बेसिकली हमारी ग्रीड, हमारी सेल्फिशनेस और हमारे मटेरियलिस्टिक माइंडसेट को वॉर्स, मर्डर्स और डिस्ट्रक्शन का मेन कारण समझता है। हमारी लालच, हमारा ये जो सेल्फिशनेस है, हमारा जो चीज़ों के पीछे भागना है, उनको पोजेस करने का जो एक तरीके से माइंडसेट है, वही सारी जड़ है जिसकी वजह से हम युद्ध लड़ते हैं, एक दूसरे का खून करते हैं और डिस्ट्रक्शन फैलाते हैं। पोएट के अकॉर्डिंगली ये मेंटेलिटी हमें एक दूसरे को समझने नहीं देती। यानी जब हमारी मेन आत्मा है वो सिर्फ पीस और फ्रेटर्निटी चाहती है, जबकि हम उसके बजाय मटेरियलिस्टिक थिंग्स के पीछे भागते रहते हैं और एक दूसरे का खून करते हैं। पोएट को ऐसा लगता है कि अगर हम कुछ मोमेंट के लिए साइलेंट क्रिएट करें तो हम सब एक दूसरे की सैडनेस को ठीक कर पाएंगे। आइए दोस्तों, अब हम अपने फिफ्थ स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। Perhaps the earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive. Now I will count up to twelve and you keep quiet and I will go. So दोस्तों, पोएट यहाँ पे सजेस्ट करता है ह्यूमन बींग्स को कि हमें अर्थ से लेसन्स सीखने चाहिए।
विंटर्स के टाइम पे हर जगह बर्फ़ पड़ जाती है और ऐसा लगता है कि किसी भी चीज़ में लाइफ है ही नहीं। लेकिन जैसे ही सीज़न बदलता है, स्प्रिंग का सीज़न आता है, तो ऐसा लगता है कि नेचर के अंदर अचानक से एक शक्ति आ गई है। चारों तरफ हमें खिले हुए पेड़ दिखाई देते हैं, बर्ड्स की चिर्पिंग सुनाई देती है, रिवर्स का फ्लो हमें दिखाई देता है, ऐसा लगता है कि एक लाइफ आ गई है। सो, यहाँ पे पोएट नेचर के एग्जाम्पल से ह्यूमन बीइंग्स को ये समझाना चाहता है कि अब ह्यूमन बीइंग्स को रुक जाना चाहिए और जो भी उन्होंने किया है उसको जज करना चाहिए। वो अपनी लाइफ को कामनेस से, पीस से बेटर कर सकते हैं, यानी अपनी लाइफ में शांति और भाईचारे से अपनी लाइफ को बहुत अच्छा बना सकते हैं। फाइनली वो कहता है कि अब वो दोबारा से बारह तक खुद काउंट कर रहा है ताकि शायद हम लोग भी क्वाइट हो जाएं। और यहाँ पे क्वाइट का मतलब दोस्तों काम डाउन होना है, अपने आप को काम डाउन करना है। काम डाउन करने का मतलब ये है कि हमें चुपचाप बैठ नहीं जाना है। यहाँ पे इसका मतलब ये है कि हमें अब शांति के रास्ते पे चलना है, हमें हारमोनी के रास्ते पे चलना है। और ये बोल के वो कहता है I will go, यानी उसने ये मैसेज हम लोगों को दे दिया है और अब ये वो हमारे ऊपर छोड़ता है कि हमें अपनी लाइफ को पीसफुल डायरेक्शन में कैसे लेके चलना है और उसके लिए हमें क्या काम करना है। और हमें इसी तरीके से इस रास्ते पर चलना है, अपनी मेंटालिटी को चेंज करना होगा। हमें पेशेंस रखना है और प्रिजर्वेंस रखनी है, यानी दृढ़ता रखनी है, जिससे हम अपनी लाइफ को एक सही डायरेक्शन में ले जा सकें। जैसे एक पेड़ धीरे धीरे करके ग्रो होता है, ऐसा लगता है कि वो हिल नहीं रहा, मूव नहीं कर रहा, वो डेड है, लेकिन टाइम के साथ साथ वो बहुत बड़ा हो जाता है। यही चीज़ हमें अपने रिश्तों में भी रखनी है, अपनी लाइफ में भी रखनी है। यानी अर्थ हमें सब कुछ समझा रही है कि नेचर स्लो है, एक कोई भी चीज़ एकदम से नहीं होती, लेकिन पेशेंस के साथ साथ हर चीज़ ग्रो होती जाती है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस पोएम का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.